ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचाहिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज दिन सोमवार है और आज मैं अपने फार्म हाउस पे हूँ तो आज मैं यूँ ही अपने फार्म प्लेस के सामने बैठा हुआ था तो मैं सोचा कि उन्हें आपको एक ऐसा मंत्र दिया जाए जो कि आपको एक ऐसी शक्ति प्रदान करे जो कि किसी को भी वश्य भूत कर सके जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ ये जो विद्याएं हैं ये हर किसी के लिए नहीं बनी जिसे ये चीज़े चलानी आती है वो विश्व विजेता है और जिसे नहीं आती उसके लिए सिर्फ एक कोरी कल्पना है तो जो व्यक्ति मंत्र को चलाना जानते हो वही इसको कीजेगा या फिर पहले जिनके पास थोड़ा बहुत एक्सपिरेंस हो कि मंत्रों की शक्ती किस तरह की होती है कैसे इनहें चलाते हैं इसे वही इस्तिमाल में लाए अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल पर वीडियो देखे थोड़ा ज्यानर्जित कीजिए और उसके बाद पांच-छे महीने बाद इस मंत्र को आप ट्राय कर सकते हैं लेकिन उससे पहले आपको एक साधक बनना होगा क्योंकि साधक जो होता है वो इस दुनिया से अलग होता है उसकी सोचने की शक्ति अलग होती है वो जो द पट्सवाहा नेत्रमाया ओम फट्सवाहा अस्त्राय फट्सवाहा तो इसे जो है मोहीनी बीज मंत्र कहते हैं इस मंत्र का आपको लगातार सुबह पांच बजे ब्रह्म मूरत में इसका जाप करना है 108 बार जब आप 108 बार प्रति दिन बिना एक दिन नागा किये इसका एक विचित्र आलोकिक शक्ति आ जाती है जो कि आपके साध्या को आपकी और खीचना शुरू करतेगी चाहे वो स्त्री हो या पुरुष जो भी हो वो आपकी तरफ खिचा चलाएगा बस आपको क्या करना है इस बीज मंत्र को रोज सुबह ब्रह्म मूरत में पानी देना है मतलब कि इसको आपको जब करना है सुबह सुबह और एक दिन भी नागा ना हो यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके भीतर कुछ ऐसी शक्तियां उत्पन हो जाएंगी जो कि आपके काम बनाना शुरू कर देंगी इसे मुहिनी बीज कहते हैं और इस मंत्र का जितना ज़्याद इसको कीजिए लेकिन जब जितना ज़्यादा करें उसके एक लाए हो ऐसा नहों कि आपने आज तस कर लिया अकल पांच माला कर लिया तो ऐसा नहीं होना चाहिए एक लाए होनी चाहिए उस लैबते तरीके से आपको यह करना है और फिर आप देखेंगे कि एक महीने के भीत भीतर आपका जो भी साध्या है वो आपकी और विचलित होकर बस चली आ रही है चला आ रहा है इसे मुहिनी बीच कहते हैं इस मंत्र से आज तक कोई भी अच्छूता नहीं रहा एक बार किसी पर लग गया तो यूँ समझे वो आपका गुलाम बनके रह जाएगा यह हर किसी के लिए काम नहीं करेगा यह उन्हीं के लिए काम करेगा जो इस दूसरी दुनिया की बातों को जानते हैं या शक्तियों से उनका पहले परीज़ हो चुका है जिसे मंत्र चलाना आता है वही इसको कर पाएगा लेकिन कई बार मैंने देखा है कि जिसको ना मंत्र का पता होता है ना वार ना शत्रति ठीका वो भी पहले ही बार में इस बीज मंत्र को कर लेते हैं तो इसमें बहुत प्राचीन एक बात मुझे याद आ रही है उसमें लिखा हुआ था कि अतसत परिश्रम करे जो कोई अनलप रकट चंदनते होई अर्थार्थ यदि आप परिश्रम करते हैं और तो चंदन को भी अगर आप परिश्रम से रगड़ते रहते हैं तो उसमें से इसका असर दिख जाएगा लेकिन मन में पूरा विश्वास होना चाहिए पूरे विश्वास के साथ इसको कीजेगा तो आपके भीतर एक ऐसी आकरशन शक्ति आ जाएगी जो किसी को भी वश्यभूत कर देगी अगर आप किसी के पास से भी निकल जाएंगे तो भी ऐसा के लिए आप मेरा ये अनुभूत मोहिनी बीज मंत्र अवश्याज मेंगी का धन्यवाद